नमस्कार दोस्तों 18 दिसंबर और 18 दिसंबर को एक बार फिर से मैं अपने चैनल पे एक ऐसे स्टॉक के बारे चर्चा करूँगा जो 200 250 रुपये तक गया हुआ स्टॉक और अभी नौ रुपये पे ट्रेड कर रहा। तो ये देखिए स्टॉक की हालत, ये 240 या 50 के आसपास में गया था 235 40 के आसपास में, और वहाँ से करेक्ट होते होते देखिए इस स्टॉक में कंटिन्यूअसली कभी अप कभी डाउन कभी अप कभी डाउन, लेकिन इनका ट्रेंड अगर देखा जाए तो पूरा का पूरा नेगेटिव है, वो चाहे आप किसी भी टाइम फ्रेम पे ले लें। तो देखिए यही होता है स्टॉक मार्केट में। देखिए इस स्टॉक ने कितने लोगों को मतलब फंसा दिया, इस स्टॉक ने एक तरीके से फंसा दिया। आप देखिए 2017 में इक्कीस रुपये का हुआ करता था, अगर किसी ट्रेडर्स ने इसे इक्कीस रुपये पे देखा होगा और फिर कुछ ही दिनों के बाद ये तेरह रुपये ट्रेड करने लगा। अगर आपने इसे बाइंग किया होता तो आपकी, आपका पैसा कहाँ चला जाता आप खुद ही देख सकते हैं। अभी हाल फिलहाल पे इस पे थोड़ी सी अप मूवमेंट देखने को मिल रही है, क्योंकि देखिए अक्टूबर 19 को ये पाँच रुपये का हुआ करता था, बट इसका लास्ट ट्रेडिंग जो है ये नौ रुपये पे ट्रेड करा। तो चलिए सबसे पहले स्टॉक का हम लोग फंडामेंटल्स को देखेंगे और उसके बाद मैं नाम को आपके सामने रखूँगा। देखिए मार्केट कैप है 570 करोड़ की और अभी करंट मार्केट प्राइस मैंने जैसे कहा नौ रुपये का है। प्रमोटर्स की होल्डिंग छप्पन परसेंट की, परसेंटेज ऑफ प्लीज जो है वो प्लीज जो है वो एक भी परसेंटेज का नहीं है, ठीक है। लेकिन देखिए सेल्स ग्रोथ देखिए तेरह परसेंट नेगेटिव पे जा रहा और ये दो पैरामीटर होता दोनों के दोनों ख़राब है। तो कंपनी के साथ क्या हुआ जिसके वजह से ये गिर गया, तो मैं डायरेक्ट आपको लिए चलूँगा इसके बैलेंस शीट पे। और यहाँ पे देखिए अभी क्वार्टरली रिजल्ट की बात की जाए तो क्वार्टरली रिजल्ट भी धीमा धामा चल रहा, आप देख रहे हैं। जून क्वार्टर पे इन्होंने 2019 के जून क्वार्टर पे 434 करोड़ का सेल्स दिया था, वहीं सितंबर क्वार्टर में सेल्स गिर गया। अब जब सेल्स गिरेगा तो सभी चीज़ें गिरेंगी, प्रॉफिट बिफोर टैक्स भी। और देखिए प्रॉफिट बिफोर टैक्स माइनस पे जा रहा, आप देख सकते हैं कंपनी का। तो अगर आपने ये सब चीज़ें नहीं देखी होंगी और इस स्टॉक को सिर्फ और सिर्फ प्राइस वैल्यू पे आपने बाई किया होता तो आपके साथ बहुत ही बड़ा मिस्टेक होता। और अगर आपने, आप में से किसी व्यूअर्स ने इस पे अगर बाइंग करके रखी है तो डेफिनेटली इस स्टॉक पे बहुत ही प्रॉब्लम होने वाली है। आ, स्टॉक में बहुत प्रॉब्लम क्यों हुआ, किस वजह से हुआ, तो आपको दिखाऊंगा मैं ज़रूर और नाम भी दिखाऊंगा। देखिए स्टॉक का सी ए जी आर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। ऐसे स्टॉक पे कभी पैसा ना लगाएं जिसका C A ji R ten years का माइनस पे जा रहा है, फाइव ईयर्स का, थ्री ईयर्स का, वन ईयर्स का, हर पैरामीटर पे ये स्टॉक डाउन साइड ही दिख रहा। अभी देखिए स्टॉक में डाउनफॉल होने की वजह, तो देखिए 2008 से इनका कर्ज देखिए, ये 11 करोड़ के कर्ज के साथ स्टार्टिंग हुआ था कंपनी, फिर 14 करोड़, फिर 2010 में इन्होंने कर्ज कम किया, बट 2011 में देखिए अचानक से कितना इस पे कर्ज आ जाता और ये बढ़ता ही जाता, बढ़ता ही जाता, बढ़ता ही जाता है। और इस क्वार्टर में थोड़ा सा कम हुआ तो इसमें कोई मायने नहीं रखता। उन्नीस हज़ार छः सौ छियासी करोड़ का इनका कर्ज है। बिल्कुल भी इस स्टॉक पे ना फंसे क्योंकि ये नामचीन स्टॉक है। स्टॉक का नाम है M T N L Mahanagar telecom Nigam limited, ठीक है। चाहे जो भी हो जाए, अभी इस पे तेज़ी है तो न्यूज़ की वजह से है, इसके फंडामेंटल्स पे दम नहीं है। महा महानगर टेलीकॉम आपको पता है public sector enterprises engaged in provided telecom services in the geographical areas of Mumbai and Delhi. यही दो जगह पे एम टी एन एल है और बाकी बी एस एन एल। तो इस स्टॉक पे मैं यही कहूँगा कि बिल्कुल भी आप अपना पैसा ना लगाएं लो वैल्यू देख के कि आगे चल के ये स्टॉक बहुत ही ज़्यादा चल जाएगा, क्योंकि मैं आपको एक साल के चार्ट पे दिखाता हूँ तब आपको समझ में आएगा। देखिए स्टॉक ने जब मैं तीन साल का लगाता हूँ, देखिए ये स्टॉक एक समय आ, ट्रेड कर रहा था उनतीस रुपये पे, 2018 के जनवरी का केस है, और ये स्टॉक ने लो बनाया था तेरह रुपये का छब्बीस अक्टूबर को। तो कुछ ही दिनों में इतना लो पे अगर आपने बाई किया होता तेरह रुपये में तो आपको तो थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट नज़र आता, बट उसके बाद देखिए ये कहाँ तक चला आया छः रुपये तक, तो आपका पैसा तो सीधे सीधे ख़त्म हो जाती। तो ये सभी पैरामीटर्स देखने के बाद ही आप चाहे शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हो या फिर लॉन्ग टर्म, मैं इंटरडे की बात ही नहीं कर रहा हूँ, तो आप ज़रूर फंडामेंटल्स को देख लें, उसके बाद ही किसी स्टॉक पे पैसा लगाएं कि स्टॉक अगर डाउन साइड चल भी जाता है, जैसे T C S, Wipro, Reliance, H D F C और भी बहुत सारे हाई बीटा स्टॉक है, ठीक है ना, उन सभी पे अगर आपने पैसा लगाया पोजिशनली दो से तीन महीने के लिए, और अगर स्टॉक खुदा ना खास्ता किसी वजह से थोड़ा करेक्ट भी होता तो इसके फंडामेंटल्स पे इतना दम है कि आप इस स्टॉक को एक नीचे लेवल पे अगर आपके पास पैसे हैं तो आप एवरेज कर सकते हैं, और एवरेज करने के बाद डेफिनेटली ये स्टॉक थोड़े दिनों के बाद अपसाइड आपको दिखेगा। मैं आपको एक बार चार्ट दिखाता हूँ, टीसीएस का हो चाहे किसी भी स्टॉक का जो बहुत ही बेहतरीन है, तब आपको समझ में आएगा। बने रहें वीडियो पे, बिल्कुल भी स्किप ना करें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। देखिए मैंने टीसीएस का चार्ट लगाया आपके सामने। देखिए स्टॉक एक समय अठारह सौ अठारह सौ के लेवल पे ट्रेड कर रहा था और इस स्टॉक ने हाई बनाया था 2000 का। तो 2000 का लेवल को टेस्ट करने के बाद ये स्टॉक करेक्ट हुआ था और फिर से ये अठारह उन्नीस सौ के भाव पे आपको नज़र आ रहा था 1900 पे। तो देखिए आपके पैसे को इसने नीचे तो ले आया, बट उसके बाद ही फिर इसने जर्नी तय की और अपना जो लेवल था उसे टेस्ट किया। तो ये सभी स्टॉक्स देखिए कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड पे नहीं है। अगर आपके लॉन्ग टर्म चार्ट पे ये आईटी सेक्टर थोड़ा सा धीमा हुआ है अभी कुछ ही दिनों से, बट देखिए आपका पैसा कहीं डूबने नहीं दिया। स्टॉक ज़रूर करेक्ट होता, बट आप अगर एवरेज करते हैं पोजीशन बना के तो फिर से स्टॉक आपको उस प्राइस पे दिखेगा। अभी देखिए कंसोलिडेट करके नीचे आया था स्टॉक और अभी फिर से एक मोमेंटम बनी है जो स्टॉक को हो सकता है और आगे तक ले जाए। मैं तीन साल का चार्ट दिखाऊंगा तब आपको समझ में आएगा। देखिए कितनी अच्छी मोमेंट जर्नी है, अपसाइड ट्रेंड पाँच साल का आप देखिए कितना बेहतरीन लगेगा देखने में। और मैक्सिमम की तो बात ही नहीं करूंगा क्योंकि ये तो आपको सबको पता होगा कि कितना पैसा बना है इस स्टॉक्स में। तो ये है आप आ, सबसे अच्छा चीज़ कि फंडामेंटल पे दम है तो स्टॉक ज़रूर नीचे जाएगा, बट कुछ टाइम के बाद वो ऊपर जाने की कोशिश करेगा और आप भी कॉन्फिडेंटली उस स्टॉक पे बने रह सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो पे ये एक एजुकेशनल पर्पस पे था, मैं तो यही कहूँगा कि आप इस पे बाइंग ना करें एमटीएनएल पे, बाकी पैसा आपका मर्जी आपकी है, आप लगा सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो पे इतने, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। आ, वीडियो अच्छा लगे तो एक बार लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर डालिए for the genuine information regarding the stock market. Thank you, thank you very much.